हेलो दोस्तो वेलकम तो अबर यूटूब चैनल स्टेडी सर्केल 2.0 सो कैसे हैं दोस्तो आप सभी लोग आई होप बहुत ही बढ़िया होंगे तो दोस्तो आज हम लोग जो है बिल्डिंग ड्रॉइंग जो हमारा थर्ड समस्टर का एक सब्जेक्ट है सिविल इंजीनरिंग क नगर्षब रखी धियाएं तक बनाएंगे को मैं मनें इसके बाद फ्रेंट ऐलिवेशन ओर सारी चीज़े सिखाऊंगे ठीग हालांकि आया था था एक ही चीज दी और बोती से एक्षन और दूसरी चीज थी डिटेल प्लान ठीक हम पूरी की पूरी तीन से चार चीजे जो हमाई रहेंगी हम पूरी बनाएंगे ठीक है तो क्वेश्चन अगर आप लोग पढ़ेंगे तो उसमें कुछ भी नहीं बोला बोला है कि चित्र में दिखाये गए आवासिय भवन का तो हमने इस टाइप का क्वेश्चन भी अभी नहीं किया था क्योंकि हमने जो भी सेक्षन का क्वेश्चन किया है वो लाइन प्लान को होरिजॉंटली इस तरीके से काट करके देखा है ठीक है इस तरीके से तो अब हम एक क्वेश्चन आपको ऐसा भी करा देगे कि इस त चीज़े हमें दीए ठीक है तो मेली डेटा आपका इस से डेफरेंट भी हो सकता है जो मैं यहाँ पर बताऊंगा लेकिन जो रहेगा जो line plan रहेगा रहेगा टीक है size भी विल्कुल रहेगा और यह data थोड़ा आँगे पीशह हो सकता है सीखने को मिलेगी कि इसमें जो WC आपको दी गई है वो अटेच की गई है आपके बैड रूम के साथ तो यह भी एक नई चीज यहाँ पर आपको सीखने को मिलेगी ठीक है तो इस को आप पढ़िए कोस्चन में आप से बोला है दिएगा इन लाइन प्लान से भवन का आपको डिटेल मैप बनाना है फिरंट एलिवेशन बनाना है और आपको एम एन पर एक सेंक्षन बनाना है ठीक है तो वह हम यहां से काट रहें एक कुछ इस तरीके से अभी नहीं काट रह सब्सक्राइब करते हैं जो हमारा यह लाइन प्लान दिया है इसमें सारी सारी मेजरमेंट कर लेते हैं तो मैं आप सबको बता चुका हूं कि जो भी मेजरमेंट हमारी लिखी होती है A into B के फार्म में पहली वाली होरीजोंटल होती है और बाद वाली होती है वो वर्टीकल होती है ठीक है जैसे इसमें दिया है कि WC का साइज आपको 3 गोड़े 1 मिटर रखना है ठीक है यानि यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस होगी वो 3 मिटर होगी और यहां से यहां तक आपका फोर मीटर होगा यहां से यहां तक तीन मीटर होगा इसके बाद जो आपका यहां पर बैडरूम एक और अटेस कर दिया है यहां पर देख सकते हैं तो उसका जो यहां से यहां तक का डिस्टेंस है वो आपका फोर मीटर है एंड आपका यहां से यहां तक का डिस्टें moo tree with an olduğ your идолike your Choose happier को Calendar में देख HOIR दूए देदी इस इसी रूम के साथ lighter करके तो साइज कोई सबसे अगर को यहां से यहां तक सबसे हम यहां सबसे पहले हम यह वाली डिस्टेश काल को लेते हैं तो मैं आपको बताभ है कि के समय आप आउटर वाल की ठीकने समय सा छोड़ दें उसको आपको कैलकुलेट नहीं करना है ठीक है यह आप ध्याँ रखे केवाल जो इंटीरियर बॉल होंगी उनका ही साइज आप लेंगे आउटर बॉल का नहीं लेंगे तो चलिए उपर से क्यलकुलेट करते हैं तो देख जो कि है हमारी 20 प्लस यह जो हमारा डॉइंग रूम है उसका यह पूरा हाइट कितना रहेगा यह वाला तीन मीटर तो हम कर देंगे प्लस में 300 यानि हमारा टोटल आ गया 740 सेंटी मीटर यह यहां से आदकर डिस्टेंस से यह धिया रखे आप लोग ठीक है चलिए इसके ब कितना हो जाएगा 720 सेंटी मीटर ठीक है कोई दिक्कत यहां दर चलिए अब इसको हम बनाना शुरू करते है ठीक है अब आप अगर यह जो क्यल्कुलेशन आपने इस साइट से करिए वह आप इस साइट से भी कर सकते हो ठीक है अगर मैं बताओं किस तरीके से करना है तो गी है तो में आपको यह दीवार भी एड करनी है तो 20 और प्लस में यहां से यहां तकी डिस्टेंस लेनी है यानि यह वाली तो यह हो जाएगी हमारी तीन है ठीक है यानि प्लस में अब हम यह वाली दीवार अटेच करेंगे डबलूसी की ध्यान दीजिए तो ट्व boughtum यह WC का ये वाला जो distance होगा एक मिन्टर का यानि 100 तो इसको भी attach कर देंगे ठीक है तो ये हमारा आजाएगा 740 तो समझ गई यहां से आप count करिए या फिर आप यहां से count करिए आपका बरावर ही आएगा ठीक है आप देख भी रहे होंगे figure में कर लेंगे और हमारा आजाएगा 14.8 यह हमारा स्केल में आ गया और अगर मैं इसको निकालू तो यह हो जाएगा तो यह हमारा आजाएगा 14.4 ठीक है यह हमारा किसमें आ गया सेंटीमीटर में चलिए तो अब जल्दी से एक box बना दीजे जिसका size होगा 14.8 सेंटीमीटर and 14.4 सेंटीमीटर चलिए तो मैं इसको रख तम साइड में और इतना तो सब को पता होगा तो हमें कितने का बनाना है दूस्तो 14.8 and हमको बनाना है 14.4 का चलिए तो 14.4 की बना देते हैं देखिए 14.4 ठीक है यह हमने बना दी इस तैलिक से अब इसको पूरा का पूरा क्लोज कर मैं तो जल्दी से इसको क्लोज कर दीजे आप लोग एक box बना दीजे पूरा का पूरा तो दिख सकते हमने यह पूरा का पूरा चारों तरप से अब हमें outer side क्या करना है 20 cm की दीवार और दिखा देनी है, ठीक है, outer side से, outer side से कितने की दीवार दिखा देनी है हमको, 20 cm की तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले 20 cm लेंगे, और डिवाइड करेंगे 50 से, तो ये आ जाएगा आपका 0.4, यानि 4 mm, ठीक है, तो 4 mm की जल्दी से दी साइन्टी मिंटर की दीवार भी बनाती चलिए अब हम रखते हैं को अपना साइड में और देखते हैं कि किस तरीके से क्या क्या चीज हमें करने हैं तो अगर पूरे प्लाट को हम दो पार्ट में डिवाइड करें तो इसमें देखी कि कौन सी ऐसी लाइन है है जो कर दिवाइड कर रही है आप चाहें इस लाइन लाइन को देख लिए या इस वर्टिकल लाइन को देख लिए लाइन उक्तर है तो हम से पहले हैं तो यह नीचे से कितनी दूरी पर है तो यहांसे नीचे से पहले तो 50 से डिवाइड करेंगे तो आपका दीवार को सो करेगी तो दीवार की जो ठिकने से वो आपको 4 mm लेनी है ठीक according to your scale ओके अब मैं एक बार scale में change कर चुका हूँ दीवार की ठिकने आने के बार मैंने क्या गरा इसको भी इस तरीकी से खीश दिया देगी है इस तरीकी से मैंने इसको खीश जा और जो दीवार की ठिकने से वो हमारी से डिवाइड होगा तो आजाएगा तो सेंटी मिंटर हम नीचे कितना आ जाएंगे तो यह हम तो दीवार की ठिकने से चार में वह आपने दिखा दी ठीक है यह हमारा डबलू सी एंड किशन डिवाइड हो गया अब इसके बाद हम यहां देखेंगे बैड रूम को ठीक है थोड़ा सा समझना है आपको बागी हीज़े आपको समझ में आ जाएंगे चलिए देखने कैसे समझाएंगे हम आपको तो बैड रूम का अगर आप यह वाला साइज देखें तो फोर मीटर है तो वो तो अपने आप दिख रहा है लेकन आप ऊपर कितना जाना है तो उपर से बहले तीन मीटर को डिवाइड करेंगे तो यानि कि यह भी हमारा अच्य ही आएगा लेकिन दिखा देते हैं तीन मीटर डिवाइड वाइड फिटी ठीक है यह 300 संटीमेटर हो जाएगा ना तो हमारा च्छा संटीमेटर आ गया तो अब आप क्या करेंगे यहां से 6 संटी करेंगे अभी समझते कैसे अब हम WC को बना रहा है इस कॉर्णर पे इस कॉर्णर पे तो WC कि अगर मैं यह वाली डिस्टेंस कहूं आपसे कितनी है तो आप कहेंगे दो मीटर है यह वाली तो तो दो मीटर को जब मैं लूँगा तो मेरा 200 हो जाएगा कितना हो जाएगा 200 औ इसको चार एमेम लेनी है तो मैंने इस alors की थिख्में ले ली ठीक है तो अब क्या करेंगे यह जो आपकी दीवार यहाँ पाचोकी ए इसको डार करना है और इतना पॉर्षन आपको एरेज कर देना देखिए कैसे आपको केवल इतने पॉर्षन को डार करना है तेखिए यह वाला जो portion है ये वाला जो portion है इसी को केबल डार करना है कुछ इस तरीके से और यह जो portion आपका निकलकर करे आ गया इसको आपको एरेज करना है ठीक है इसकी कोई requirement नहीं है हमारी बस हम ने इसको थोड़ा सा help ले लिया इसका ठीक है तो यह समझ रहे हो अब यह जो आपका निकल करके आगया यह bedroom निकल करके आगया यह वाला और इसमें कुछ यहाँ पर open portion आपको दिख रहा होगा ठीक है यहाँ थोड़े सी जगए आपकी बच रही है और यह आप पूरा चीज़ें आपकी यहाँ पर आ चुकी ठीक है अब क्या करना है आपको सबसे पहले इनकी नेमिंग और नेमिंग के साथ-साथ इनकी जो मेजरमेंट है वह आपको दिखानी है तो वह मैं वीडियो पॉज करके जल्दी से दिखा देता हूं ठीक है उसमें हम टाइम बेस्ट नहीं यह इस तरीके से अमें दिखाना होगा ठीक है तो एक समझ लिए तो आपको सब बन जाएंगी यह आपको दिखाते है इस तरीके से अगर आप लिग भी देंगे तब लिए आपको दिक्कत नहीं होगी आपको इस तरीके से यहाप लिग देना यह आपका क्या है वाइं technisch यहां पर इनका जो size है वो दिखा दिया है कोई दिक्कत यहां तक दोस्तों यह doing room kitchen wc ठीक है यह bedroom bedroom का size अब आप देखिए अच्छे से यहां से यहां तक 4 meter और यह 4 meter है यह bedroom का यह 4 meter एंड यह 3 meter ठीक है तो यहां तक सारी चीज़े clear एकदम चलिए अब हम बात करते हैं door window ventilator य अब को इस्टेयर दे थी यहां पर आप question देखें तो इसमें इस्टेयर दे यहां पर तो मतलब integrate है यही से होगा हमारे ठीक है अभी हम इस्टेयर भी बना देंगे कोई दिक्कत नहें चलिए तो हम यहां से इंट्रीगेट रख रहें एंट्रिएक है हमारा फंगा फ्रंट यहां पर बनेगा इसके बाद डॉंग अesको आप D1 साइ integers का दोर हमहां यहां दे रहे हैं इसके बाद ऑप डीवन का ओर कहाँ दे सकते हो और डीवन दे सकते हो कहीं पर और कहीं नहीं आप किचिन से बैडरूम को connect से लगा दो यहां पर एक यहां से यहां से अपर जाओगे यहां यहां लगा देट यहां देते हैं एक लगा देते हैं चौड़ाई 120 रहेगी हमारी 120 cm तो अब हम इसको क्या करेंगे डिवाइड करेंगे 120 डिवाइड़ वाइफिप्टी तो यह हमारा 2.4 आज जाएगा ठीक तो अब 2.4 आप यहां ले लेंगे कुछ इस तरीके से 2.4 आप ले लिए 2.4 आपने लिया 2.4 लेन के बार इस तरीके से इसको मिला दिया ठीक है तो यहां पर हमारा दोर भचेगा अब हम यह लाइन्स एरेस कर देंगे अभी ठीक है उनको हम कर देंगे को दिखके रहा है डीवन का आपको साइज पता है 90 cm तो 90 divided by 50 तो कितना आगया पॉइंट ना स्वरी 1.8 तो 1.8 यहां पर ले लिए लिए 1.8 यहां पर ले लेते हैं ठीक है आप सबको पता होगा यहां आपको 75 लेना है इस बार तो 75 divided by 50 तो यह 1.5 cm आएगा तो 1.5 ले लिए आप जल्दी से और 1.5 यहांत अब लादिया यहां पर यहां पर अभी लाच करेंगे ठीक है अब यह मार क रहे हैं कि वल्के यहां पर लाइनाए तो 1.5 लगा इस जल्दी से 12 basic लेना है तो थोड़ा थोड़ा धौन इसे फिर देने ङए ये कुछ इस तरीके से ठीक है ये यहाँ पे end यहाँ ठीक है तो ये 1.5 का यहाँ पे भी हमारा डो लग गया यहाँ भी चोड़ाई दिखा रहे हैं अब lines को erase कर दो जल्दी जल्दी ये line ये line and ये line ये line और ये वाली ये वाली लेकिन एक छोड़ी सी बात बताना चाहता हूँ कि इस दीवार में हमने door नहीं लगा था क्योंकि यहाँ door नहीं लगाएंगे न तो फ़र यहाँ से यहाँ नहीं आप आएंगे नहीं यहाँ से यहाँ जा पाएंगे आफम लोग लगा देते है कहाँ पे यहाँ पीछे की सायट हचाहें यहाँ पीछे की साइट में इलाट हाँ बतादे था सब ड़े नहीं है यहाँ फिलनो का साइज भू रीदव यहाँ पाइंटिन एंट बेणाजम की विन 우ह एंट उननिकला यहाँनि तो 120 divided by 50 जब हम करेंगे तो 2.4 आएगा ठीक है तो अब ये 2.4 आपको कैसे लेना है वो मैं बताता हूँ तो जैसे सपोस करके मुझे यहाँ पर लगाना है ठीक है फ्रेंट में तो फ्रेंट में मैं यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस रहेगी एप फोर ले लिए यानि 39 के गरीब ठीक है अब यहाँ पर इसका सेंटर मार कर लीजे ठीक है सेंटर मार करने के बाद आपको 2.4 दिखाना है तो सेंटर के आप 1.2 एक साइट चले जाए की विंडो यहां पे लगा देनी है यहां से यहां तक का सेंटर फिर यहां से यहां तक का सेंटर लेके ठीक है WC में तो लगाना नहीं है एक आप यहां पे लगा दीजे इस जगहे पे एक लगा दीजे आप यहां पे ठीक है यहां पे अगर आपका मन कर रहा हो तो आप यहां और बेड्रूम के बीज भी एक विंडू लगा दिए ठीक है ताकि आप यहां से देख सके किचन में क्या बन रहा है चलिए आप बात आ दिए बैंटी लेटर वी तो बैंटी लेटर आप लगा दीजे किस साइज का इस साइज का ठीक है मैंने ये साइज ले रखा है 600 mm और पा तो इसका इंट्र पार्ली ले जिए लेंगे तो यहां पे लगाना है तो यहां पे लगाना है, आज़ो यहां पर लिए कर व्लेटं रावा पीहां लगा दे नगाएं सेंटर लेना सेंटर लेने के बाद शैसे आपका बैम की लग जाएगा चलिए उसको ले लिएऴ चलिए तो बैंदी लेटर कामप्लीट हाजगे देख सकते आप यहां पे आंदर पिष्थ आप सबको पता है बाद इस तरी किसे यहां पी नो एम ले लेना है देखिए यह डॉट्टेट करके इस तरी किसे दिखाना है और थोड़ा थोड़ा बाहर की गुर भी निकाल देना अधिक है इस साइड है यह देखिए आपका इस तरीकी से यह बैंट इटर यहां पर लग गया अब सब चल्दी से लगाई है यहां पर यहां पर यहां पर पीछे पीछे एंड यहां राइट में है चलिए दोस्तों तो इस तरीकी से संसेड हमने सभी के सभी दिखा दिए चारों आप देख सके पांच यतने भी थे वह आप क्या करना है अब आपको जो पीप आपका एग्जाम पेपर था उसमें यहां पी आपको इस्टियर दिखानी है ठीक है तो इस्टियर का पहले तो उसने कुछ दिया नह जो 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 खोड़ा शाड़ कि आने तक लेखे लेंगे लेंगे लेकिन आप उपर से जब देखेंगे तो आपको पता है जो यहां पी ठ्रेट दिख रहे एंके तो आपको तीन चार्ट काटने एप अपनी मर्जी के कशाब से चाहट सकते हो जितना आपको काड़ना तो मैं कार्ट देता हूं यानको 300 mm का यानि 30 cm का तो 300 divided by 50 यानि कि मुझे 6 mm का रखना है ठीक एक तो यानि मैं 18 mm नीचे आ जाओंगा ठीक है यहां तक कोई दिखकत किसी को तो मैं यहां से 18 mm आ गया और मैंने यह ले लिया इस तरीके से एंड थोड़ा समय आंगे ले ले लेता हूं मैं इसको यहां तक ठीक है और अप्छे स्टेर्ड देखा दिखा दी और क्या दिखाना जाएते हो बस अपकुछ होना नहीं है पुरा का पूरा कोश्यन आपका का कंप्लीट हो गया ठीक तो इस तरीक पनाएंगे आपलों अग्जाम में यह आ जाएगा तो ठीक तो आई हो यह जो question था यह आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों कि किस तरीके साम इसका detail plan बनाएंगे ठीक है और आप अगला जो वीडियो आएगा उसका front view जो रहेगा बहुत आयार करेंगे तो यह वीडियो आपको कैसा लगा यह जल्दी बताइए मुझे comment box में और दोस्तों को जल् एक लेक्षर में thank you and thanks for watching